bala film की सफलता के बारे में बात करेंगे, bala फिल्म उनको कैसे मिली वो भी जानेंगे, लेकिन उनकी खुद की भी एक कहानी होगी जो हम सबको inspirational स्टोरी के तौर पे काम आएगी और आने वाले दिनों में शायद उनकी स्टोरी सुन के हम सबको अपने ही फिल्म में कुछ करने का मौका मिलेगा। निरेन भाई, bala के लिए पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस, Gujarati में अभिनंदन।
Thank you so much. आभार।
ये bala फिल्म जो आपको मिलती है, क्योंकि बड़ी फिल्म है, आपका नाम भी वैसे बड़ा है गुजरात के लिए, हमारे लिए, बॉलीवुड में आप bala के बाद तो हो, हो ही गया है, लेकिन ये फिल्म मिलना इतना आसान नहीं होता है।
हाँ।
तो bala फिल्म कैसे मिली?
हाँ, तो मेनली अब बॉलीवुड में ऐसी, मतलब इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी अ, एक सिचुएशन हुई है कि कंटेंट की सबको वैल्यू है और अ, आपने क्या किया है, हाँ, दबा दो आप। हाँ।
यहाँ से ट्रेन गुजरी है, ट्रेन के पटरी के एकदम नज़दीक एक स्टूडियो में हम शूट कर रहे हैं, लेकिन निरेन भाई की जो रफ्तार है वो ट्रेन से भी ज़्यादा आने वाले दिनों में होने वाली है। बुलेट ट्रेन मालूम नहीं कब बैठेंगे, लेकिन उनकी जो रफ्तार है वो बुलेट ट्रेन से भी ज़्यादा हो, ऐसी हम शुभकामनाएं करते हैं। मैं तब तक बात करूंगा जब तक ये ट्रेन न चली जाए। मेरी आवाज़ आपको आ रही होगी। अब बात आगे बढ़ाते हैं।
हाँ, तो बेसिकली बात ऐसी है कि अभी आजकल वो मायने नहीं रखता है कि आपने क्या किया है, you know आपकी रेपुटेशन क्या है, अ, आप क्या उस टाइम पे डिलीवर करते हो उस स्क्रिप्ट के लिए, उसी की ज़्यादा वैल्यू है। तो अ, मैंने जो मेड इन चाइना के मैडॉक फिल्म्स के लिए संवाद लिखे थे वो उन लोगों को बहुत पसंद आए थे, खास करके दिनेश विजन को। अ, तो जब bala की बात चली तो उन्होंने एक बार मुझे कहा कि देखो इसे आ, क्या कर सकते हो। तो एक दूसरी एक कहानी थी जो उन्होंने मुझे दी थी, वो ये कहानी से काफ़ी अलग थी। इसमें एक तत्व था कि जो प्रोटैगनिस्ट था वो बाल्ड था, गंजा था। तो मैंने बोला भाई ये एक है एक अंदर इसका डीएनए जिसको क्रैक करके इसकी स्टोरी नहीं बनाई जा सकती। तो उन्होंने कहा कि आप अमर के साथ बैठो। अमर उस टाइम पे उसमें क्रिएटिव प्रोड्यूसर के तौर पे जुड़ने वाले थे। तो मैं अमर के साथ बैठा और अमर के खुद के बाल you know early age में जाना शुरू हुए तो, तो उसने you know मेरे साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए। और जैसे जैसे वो बताता गया कि क्या होता है एक आदमी के साथ जब उसके छोटी उम्र में बाल जाना चालू होता है, because आपका एक मेंटल इमेज होता है आपका खुद का, जब आप आईने में देखते हैं तो आपको उस शख्स को देखना है जो कि अच्छा दिखता है, और सडनली ये जो आपके बाल जाना चालू होते हैं, आपका लुक जो चेंज होता है, उसको लोग स्टैंड नहीं कर पाते, तो झेल नहीं पाते कि भाई ये क्या है, मैं क्या बन गया अचानक से। तो वो जो एक इंटरनल ट्रॉमा है एक आदमी का जिससे वो गुजरता है, उससे उसका कॉन्फिडेंस जाता है, उसके उससे नो वो जो चीज़ें सक्सेसफुली कर पाता होता था पहले, अभी वो कर भी नहीं पाता है वो सब चीज़ें। तो एक आदमी के साथ क्या चीज़ें होती है जब वो इससे गुज़र रहा होता है, और ये बहुत ही कॉमन एक चीज़ है कि मैंने भी देखा है कि मेरे भी कई सारे दोस्त हैं जिनके ऐसे बाल जा चुके हैं, और फिर उनको भी मैंने पूछा कि किन कुछ लोगों ने हेयर वीविंग भी करवाया था, ट्रांसप्लांट भी करवाया था, कुछ लोग कोई और चीज़ भी इस्तेमाल करते। तो सबसे मैंने बात की और सबके अनुभवों को मिला के फिर एक ये कहानी बनाने की कोशिश की।
निरेन भाई, आपने बोला कि पूरी प्रोसेस रहती है हाँ। जिसके साथ ये होता है, लेकिन आपने बोला कि ऐसा नहीं है कि काफ़ी काम किया होना चाहिए, लेकिन आप डिलीवर क्या करते हो उसके हिसाब से आपको काम मिलता है।
हाँ, करेक्ट।
लेकिन मुझे लगता है bala एक ऐसी फिल्म है जो मिल जाना वो बड़ी बात नहीं थी, लेकिन bala लिखना वो बड़ी बात थी।
हाँ, हाँ।
वो कितना चैलेंजिंग था और वो प्रोसेस समझनी है कि niren bhatt क्या करते हैं, उस समय कहाँ कहाँ जाते हैं, कैसे कैरेक्टर को ढूंढते हैं।
हाँ, तो मतलब मुझे ये तो पता था कि कहानी बहुत ही नॉर्मल है, बहुत ही रिलेटेबल है और बहुत ही एक आम आदमी की कहानी, तो उसको कैसे मज़ेदार बनाया जाए, उसमें से क्या चीज़ें ढूंढी जाए। तो फिर पहले ही मैंने जब लिखना चालू किया तो आ, आ, उसमें एक ही सजेशन था अमर का कि हम लोग बाल के पॉइंट ऑफ व्यू से आ, कहानी कहे तो कैसा रहेगा। तो मैंने बोला ये बात तो सही है, बाल का पॉइंट ऑफ व्यू कैसे लाएंगे। तो हम लोग सोच रहे थे कैसे करें, तो मैंने एक वॉइस ओवर से फिल्म लिखना चालू किया जो कि एक बाल का वॉइस ओवर है। तो बाल की अपने ज़िंदगी में अहमियत क्या है और बाल का जो एटीट्यूड से बाल बात करता है कि हम सबके सर पे चढ़ के बैठे हैं, छोटे बड़े हर आईने में हम ही रहते हैं, आपकी सेल्फी के लिए लाइक्स हम ही लेके आते हैं, हम आपकी खूबसूरती का राज है, आपके सर के परमानेंट ताज है।
क्या बात,
और स्टेटस हमारा भी कोई बजरंग बली से कम नहीं है, तेल उन्हें भी चढ़ाया जाता है, तेल हमें भी चढ़ाया जाता है।
क्या बात,
हम बाल है, सबसे बड़ा भौकाल है, खोपड़ी की खाल है, भेजे की ढाल है, अगर मिल जाए तो कमाल है और ना मिले तो ज़िंदगी भर का मलाल है।
हम्म,
तो जब ये वॉइस ओवर मैंने लिखा और सबको सुनाया तो सब खुश हो गए और उनको पता चला कि हाँ ये है, इस इस फिल्म का एटीट्यूड ये है, इस फिल्म का सुर ये है कि ये जो सार्काज्म है कि बाल के पॉइंट ऑफ व्यू से आप एक इंसान की कहानी और उसकी जो परिस्थिति है उसका मजाक उड़ा रहे और उसमें से काफ़ी चीज़ें निकल सकती है।
हम्म, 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 हम्म,
तो वहाँ से लोगों को पोटेंशियल दिखना चालू हुआ। फिर धीरे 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 जैसे लिखते गए वैसे और चीज़ें उसमें से बाहर आती गई।
हम्म,
फिर हमें रियलाइज़ हुआ कि ये फिल्म सिर्फ बालों के बारे में नहीं हो सकती, क्योंकि बाल के अंदर क्या है, आपको क्यों आपका कॉन्फिडेंस कम हो जाता है जब आपको देखते, तो सेल्फ इमेज की बात आती है, जो सेल्फ इमेज हर आदमी को एप्लीकेबल है कि जिसका डार्क कम्प्लेक्शन है उसके साथ भी वही होता है, he suffer from low self esteem.
बिल्कुल, हम्म,
फिर जिसके, जिसका कद मोटा होता है या कोई नाटा होता है, तो हर ऐसे लोग जो नॉर्मल नहीं दिखते वो इन चीज़ों से गुजरते हैं। उनको ये लो सेल्फ एस्टीम का, लो सेल्फ कॉन्फिडेंस का, सेल्फ इमेज के प्रॉब्लम का ये पूरा सामना करना पड़ता है। तो फिर हमने वो एक ज़्यादा अंदर जाके उसको टटोलने की कोशिश की ये दूसरे दो कैरेक्टर्स के थ्रू कि तीन कैरेक्टर है फिल्म में। एक bala है जो अपने आप को देख ही नहीं पाता आईने में, अपने आप से नफरत करता है। एक परी है जो अपने आप से ऑब्सेस्ड है, जो कैरेक्टर यामी गौतम ने निभाया है, तो वो अपने आप के प्यार में है। मैं no I am the best वाला एटीट्यूड है और मैं दुनिया में सबसे सुंदर दिखती हूँ ऐसा उसको लगता है। और उसकी ये भी फिलोसॉफी है कि मेरी लाइफ में जो भी है वो ये लुक्स की वजह से है, अगर ये लुक्स नहीं होते तो कुछ नहीं होता। और या भूमि का कैरेक्टर है जिसको पता है कि मेरा कॉम्प्लेक्शन डार्क है, फिर भी वो अपने आप से प्यार करती है। तो ये तीनों विचारधाराओं के ज़रिए कहानी बताने की एक कोशिश की।
निरेन भाई, आपकी कहानी हमें सुननी है, जो आपकी खुद की कहानी है उस पर जाए। उसके पहले एक, एक सवाल चाहिए और ब्रीफ में उसका आंसर चाहिए। सबको राइटर बनना है, वर्कशॉप में लोग आते हैं, तो मुझे समझना है, उन लोगों को भी समझने की कोशिश वो भी करेंगे कि जब स्क्रिप्ट लिखते हो, वॉइस ओवर तो कमाल का था, उसके बाद स्क्रिप्ट आगे बढ़ानी थी, तो प्रोसेस क्या रही थी?
हाँ।
niren bhatt जब सोचते हैं तो पुराने कोई फ्रेंड याद आते हैं, भावनगर शायद कुछ है उसमें कनेक्शन, तो वो क्या मामला है, वो मैं समझना है कि कैसे लिखा जाता है।
हाँ, तो बेसिक प्रोसेस ये रहता है कि पहले मैं एक दस पंद्रह पेजर स्टोरी लिखने की कोशिश करता हूँ जिसमें सिर्फ कहानी होती है, क्या सीन होंगे क्या कुछ नहीं होगा। लेकिन आपको क्योंकि एक कहानी के तीन मुख्य अंग होते हैं, you know beginning middle and end, कि शुरुआत है, उसका मध्य और अंत है। तो वो अगर आपको मिल जाए तो आपको पता है कि एक ढांचा तो बन जाएगा इसमें से, ठीक है। तो पहले आप एक वो कहानी लिखने की कोशिश करते हैं। मैं ऐसे करता हूँ कि पहले पंद्रह पेज की मैंने कहानी लिखी थी bala की, जिसके बाद मैंने स्क्रीन प्ले लिखना चालू किया। मैं स्क्रीन प्ले और डायलॉग ऑलमोस्ट साथ में ही लिखता हूँ, लेकिन वो पहले ड्राफ्ट में दूसरे ड्राफ्ट में डायलॉग जो होते हैं वो आ, मतलब फंक्शनल डायलॉग होते हैं, उस पर ऊपर इतना काम तब नहीं किया जाता क्योंकि उसमें मेन कंसंट्रेशन रहता है कि जो कहानी लिखी है उसको सीन में बांट दिया जाए और वो सीन का फ्लो करेक्ट हो, उसका मैथमेटिक्स करेक्ट हो कि भाई ये सीन इतने ही डेढ़ पेज का होगा, ये दो पेज का होगा, ये तीन पेज का होगा, ये आधे पेज का होगा। तो ऐसे सीन्स में बांट के कहानी को एक कहानी का ढांचा बनाया जाता है और उसमें फिर आप जो भी फंक्शनल डायलॉग्स लिखते हैं उसको फिर दूसरे ड्राफ्ट में और फिर चीज़ें निकलती जाती है स्क्रिप्ट में से, आपको नए उसमें से आयाम दिखते हैं। तो फिर आप वो स्क्रीन प्ले को बदलते हैं, कहीं पे स्टोरी भी बदलते हैं, कहीं पे किरदार को बदल देते हैं, कहीं पे उनकी सोच बदलते हैं। वो सारी चीज़ें करते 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 वो ड्राफ्ट्स होते जाते हैं, फिर दूसरा ड्राफ्ट, तीसरा ड्राफ्ट, उसमें डायलॉग्स भी और अच्छे होते जाते हैं हर डायलॉग। तो bala के मैंने ग्यारह ड्राफ्ट लिखे हैं, तो ऐसे वो प्रोसेस है, धीरे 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 करके स्क्रिप्ट अच्छी होती जाती।
ये प्रोसेस निरेन भाई हमें सबको काम आने वाली है कि प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। इतने ड्राफ्ट के बाद फाइनल ड्राफ्ट होता है। <clears throat> शॉर्टकट ढूंढते हैं हम, वो हमें नहीं ढूंढना चाहिए। एक मैसेज मिल गया है, लेकिन हमें समझना है कि भावनगर का एक लड़का गुजरात के, उनको ये गणित जो आपने बताया है स्क्रिप्ट का, वो तो बाद में बात करेंगे, लेकिन कहीं ऐसा पता था कि आने वाले दिनों में बॉलीवुड की इतनी बड़ी फिल्म का राइटर होगा या इस फिल्म में जाएंगे, राइटर बनेंगे, गीतकार बनेंगे?
नहीं, मुझे तो पता नहीं था, लेकिन बचपन से थिएटर के साथ जुड़ा हुआ था। बहुत सारे नाटक मैंने किए, मैंने खुद डायरेक्ट किए, लिखे। आ, फिर आ, मतलब पहले भावनगर में नाटक करता था, यूनिवर्सिटीज़ में मुझे बहुत सारे अवार्ड्स मिले। फिर नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे ऐसे मेरे नाटक होने लगे। कॉलेज के बाहर आके फिर मैंने बड़ौदा में कमर्शियल थिएटर किया, फिर अहमदाबाद में किया थोड़ा बहुत, फिर मैं बॉम्बे गया। बॉम्बे में मैंने पहले थिएटर करके नो करियर बनाने की कोशिश की। गुजराती थिएटर बॉम्बे में काफ़ी you know फल फूल रहा है और एक काफ़ी अच्छे लेवल पे है कि बहुत लोग देखने जाते हैं और बहुत लोग हैं वो सिर्फ वो गुजराती नाटक करके अपनी आजीविका कमा सकते हैं। तो मैंने वो कोशिश की, आ, मेरे नाटक नहीं चले। आ, मेरा नाटक था एक रिटर्न टिकट नाम का, जो कि उमेश शुक्ला ने प्रोड्यूस किया था, one zero two not out और ओ माय गॉड वाले। वो वो नाटक का पहले दिन सचिन का ही म्यूज़िक था और म्यूज़िक चला नहीं, तो हमको रिटर्न टिकट देने पड़े ऑडियंस को। <laughs> और उसके बाद वाले वीक फिर से ओपन किया और वो नाटक चला नहीं। मैंने पहले छः सात सीरियल्स लिखे जो कभी आए नहीं, वो बने ही नहीं। जो कभी चैनल बंद हो जाता था तो कभी प्रोडक्शन हाउस चेंज होता था। फिर पहले मेरे सीरियल्स जो बने वो चले नहीं, वो फ्लॉप हो गए, आ, क्योंकि कोई दूसरा सीरियल और पावरफुल था या तो फिर हमारा ही अच्छा नहीं था। तो ऐसे सब जद्दोजहद करते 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 पहले फिर एक सीरियल अच्छा मुझे करने को मिला जो कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा, जो सक्सेसफुल था। फिर उसके बाद में दूसरा सीरियल, तीसरा सीरियल, फिर उसके बाद में गुजराती फिल्म लिखना चालू हुआ।
लेकिन निरेन भाई मैं आपको यहाँ रोकूंगा। सक्सेस शुरू होती है, आ, मतलब आपके लिए तो हर वो पल सक्सेस का था, प्रोसेस का हर पल सक्सेस का था, लेकिन तारक मेहता का उल्टा चश्मा वहाँ से एक टर्निंग पॉइंट मान के चलते हैं। लेकिन जब मुंबई गए थे आप तो रिटर्न टिकट लेके जाना पड़ता है, ऐसी सिचुएशन होती है, क्योंकि वहाँ काम मिलना, कोशिश तो हर लोग करते हैं, niren bhatt के अलावा कई सारे लोग आएंगे, लड़के आएंगे, उन्होंने भी कोशिश की होगी, लेकिन हमें समझना है कि कोशिश कोशिश में फ़र्क होता है।
हाँ।
तो जो सीरियल नहीं चली थी उस समय कौन सी कोशिश आप करते थे, और वो भी समझना है कि उस कोशिश को कैसे हमें समझना है कि उसको मतलब सफलता नहीं मिलती तो मान लेते कि अब आने वाले दिनों में कुछ नहीं होने वाला है, तो वो कोशिश हमें समझनी है।
आ, कोशिश एक तो आपको जिसको बोलते हैं कि पागलपन के लेवल का एक आत्मविश्वास चाहिए कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ और मुझे, मैं जो करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को सेल्फ डाउट ही ले डूबता है कि मैं जो कर रहा हूँ उसके लिए I am not good enough, मुझे इतना आता ही नहीं है लिखना कि मैं इसमें सर्वाइव हो सकूँ, इसलिए मेरी चीज़ें चल नहीं रही है। ये अगर आप सोचने लगे, ऐसा हो भी सकता है, फिर भी ये अगर आप सोचने लगे तो आप फिर कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन जहाँ तक आप सोच रहे हैं कि नहीं मुझे तो आता है, कुछ परिस्थितियों की वजह से ये चीज़ नहीं चली या नहीं बनी या किसी को नहीं पसंद आई, क्योंकि सबके अलग-अलग दिमाग है, सबका कभी आपका प्रेजेंटेशन गलत है, कभी आपका प्रेजेंटेशन वीक है, कभी उनको कुछ और चाहिए, हर चीज़ पॉसिबल है उसमें। लेकिन आप अपने आप को दोष देंगे तो कभी कुछ नहीं होगा।
ये अनुभव के आधार पे आपने ये आपकी सोच बनी, लेकिन मुझे ये समझना है कि जब रिजेक्शन था लाइफ में, रिटर्न टिकट प्ले नहीं चला गुजराती, तो उस समय आपकी सोच रियल में क्या थी?
हाँ।
उसके बाद कुछ बदलाव आया कि आपकी आप खुद सेल्फ डाउट करते थे शुरू में?
नहीं, मुझे कभी सेल्फ डाउट मेरे राइटिंग पे रहा नहीं है, तो मैं उसके बाद सिर्फ वही सोचने की कोशिश करता हूँ कि आगे क्या किया जाए। जैसे ही एक चीज़ ख़त्म हुई, चली या ना चली, दूसरा मोमेंट पे आप यही सोचते हैं कि आगे क्या करें। ठीक है, तो मैंने सीधा you know दूसरी चीज़ें लिखना चालू कर दिया था, मैंने सीरियल्स लिखना चालू कर दिया था, मैंने दूसरा एक नाटक भी लिखा था जो कि फिर बाद में हमने फिल्म के लिए अडाप्ट किया था, लेकिन वो फिल्म बनी नहीं। लेकिन मतलब वो प्रोसेस है कि आपको करते रहना पड़ता है, आपको लोगों से मिलते रहना पड़ता है। मैं मेरे जो दोस्त थे जो मेरा काम देख चुके थे, उनके थ्रू मुझे दूसरे काम मिले कि उन्होंने मुझे रेकमेंड किया दूसरी सीरियल्स के लिए, दूसरे उसके लिए। तो आप किसी एक आदमी का विश्वास संपादन करते हो, तब वो जाके कहीं दूसरे किसी को बोलता है जो उस पर ट्रस्ट करता है कि यार ये बोलेगा तो सही होगा, इस बंदे में कुछ तो बात होगी। ठीक है, तो ऐसे करते करते आप दूसरे लोगों को मिलने जा, जाते हैं, आपके लिए दूसरी दिशा है खुलती है, आपको दूसरा काम मिलता है। तो ऐसे धीरे धीरे करके वो चीज़ आगे बढ़ती है।
कभी ऐसा लगा था कि गुजरात वापस चला जाना है?
नहीं, गुजरात वापस आने की तो बात नहीं थी, क्योंकि मेरा वहाँ पे एक सेटल्ड करियर था। तो मैं M B A M Tech करके गया था उधर। मैं बहुत बड़ी कॉर्पोरेट जॉब में था, मैं बिजनेस कंसल्टेंट था और मेरी अच्छी खासी जॉब थी, अच्छी खासी सैलरी थी। मैं वो छोड़ के राइटर बना था। तो कभी-कभी वो डर लगता था कि अगर ये नहीं चला तो मुझे फिर से वो करियर में वापस जाना पड़ेगा, कॉर्पोरेट करियर में, जो मुझे जाना नहीं था।
निरेन भाई एक सवाल कर लूँ, आपका Interview देख के काफ़ी लोग ऐसा भी सोच सकते हैं कि भाई मैं भी जॉब छोड़ के ये कर लूँ, तो क्या कहेंगे उनको आप, क्योंकि आपने वो रिस्क लिया था।
हाँ, मैं यही कहूँगा कि देखो वो आंख बंद करके रिस्क रिस्क लेने वाली बात नहीं है। मैंने एमबीए में, एमबीए मेरा फाइनेंस में है, तो मैं काफ़ी फाइनेंस में सुलझा हुआ आदमी हूँ। मैंने जो भी मैं जॉब कर रहा था उसमें प्रॉपर सेविंग की थी, और वो भी जॉब मुझे 2009 से छोड़नी थी। मैंने 2007 से चालू की थी और 9 से मुझे पता चल जाता गया था कि मुझे करियर शिफ्ट करना है।
तो फिर भी मैं 2012 तक वो करता रहा, क्योंकि मुझे पता था कि एक लेवल का अगर मेरा इनकम जो दूसरे काम में से नहीं होता है या इतना मेरा सेविंग नहीं है तो मैं ये जॉब छोड़ नहीं सकता। तो आप ऐसा साहस करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि जिसकी वजह से आपके परिवार को या किसी और को सफ़र करना पड़े, ठीक है, या आपको खुद को सफ़र करना पड़े फाइनेंशियली। क्योंकि मेन चीज़ क्या होती है इसमें कि अगर आप लिखने की बात है या म्यूज़िक कंपोज करने की बात है या गाने लिखने की बात, कोई भी क्रिएटिव काम, वो तभी होगा अगर आपके ऊपर बर्डन नहीं होगा। अगर अगर आप उसके अंदर दबे हुए होंगे कि मुझे इससे पैसा कमाना है जिससे मेरा परिवार चलेगा, अगर मैं ये नहीं हो पाएगा तो मेरा ये, क्योंकि उससे फियर आ जाता है और फिर आप वो फियरलेसनेस से लिख नहीं सकते, आप वो डर को दूर करके लिख, लिख नहीं सकते।
निरेन भाई वो फियर नहीं था क्योंकि आपने वो प्लानिंग किया था, लेकिन वो भी बात मुझे समझनी है कि जॉब के साथ क्रिएटिव काम करना वो भी मुझे लगता है एक चैलेंज होता है।
हाँ। हाँ।
तो उस उससे आपने कैसे वो चैलेंज से
नहीं, वो तो फिर वो आपकी करियर का सबसे टफेस्ट पार्ट होता है, क्योंकि आप दो जॉब ऑलमोस्ट एक साथ दो करियर चला रहे होते। मैं एक साथ दो करियर चला रहा था। एक तरफ मेरी जॉब थी जिसमें मैं प्रोजेक्ट मैनेजर था, मेरे आठ दस लोगों की टीम थी, आ, मेरी आठ से दस घंटे की जॉब थी। उसके बाद मैं जाके अपने प्ले के रिहर्सल में जाता था या सीरियल के मीटिंग में जाता था, कभी-कभी बीच में से भी you know निकल के जाके आता था मीटिंग्स के लिए, अ, और उसके बाद फिर जाके लिखना होता था मुझे। तो मैं मतलब 16 से 18 घंटे पर डे मैंने अ, ऐसे दो करियर साथ में चलाए, 4-5 साल तक चलाए।
और मुंबई में ट्रैवलिंग करके चलाना मुझे लगता है अपने आप में एक बड़ी बात है, लेकिन उस दौर से गुजरे niren bhatt और काम करते गए काम करते गए।
करेक्ट। हाँ। हम्म।
तारक मेहता की बात हम करेंगे क्योंकि मुझे लगता है वो आज भी आप लिख रहे हो उस, वो कैसे मिले आपको?
हम्म। तारक मेहता इसी तरीके से मेरे एक फ्रेंड ने, जितेंद्र परमार, जो उस टाइम पे तारक मेहता लिखते थे, अ, उन्होंने मुझे रेकमेंड किया था। तो मैं उधर गया और मैंने उन्हें अपना काम दिखाया। उन्हें उन्होंने कहा कि 2-3 एपिसोड्स आप ट्राई करके देखिए, और उन्हें मेरा लिखा हुआ अच्छा लगा तो तब से चालू हो गया।
तारक मेहता वैसे घर घर में देखी जाती है, लेकिन जो क्रेडिट लाइन आती है उसमें कई सारे गुजरातियों के नाम हैं, तो niren bhatt का नाम आए तो तुरंत गुजरातियों लोग पहचाने ऐसा नहीं था उस समय में, लेकिन गुजराती फिल्म में niren bhatt का आना, उसके बाद एक गुजरात में आपकी पहचान बनी थी।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो गुजराती फिल्म कैसे मिली और कौन सी फिल्म जो हिंदी ऑडियंस है उनको पता चले, उसके बारे में बताइए।
हाँ। गुजराती पहली फिल्म थी बेयार जिसका नाम था, जो कि उस टाइम पे काफ़ी पाथ ब्रेकिंग फिल्म थी। उसकी वजह से वो एक सबसे बड़ी कमर्शियल हिट थी जिसकी वजह से मल्टीप्लेक्स में गुजराती फ़िल्में बड़े पैमाने पे आना शुरू हुआ और ऐसी फ़िल्में बनना चालू हुआ जो you know शहरों की ऑडियंस जाके देखे। पहले एक पर्टिकुलर सेगमेंट के लिए लिमिटेड हो गई थी गुजराती फ़िल्में, तो काफ़ी बदलाव।
निखिल ने बनाई थी मेड इन चाइना वाले, और मिखिल था उस
हाँ, अभिषेक जैन ने बनाई थी बेयर, मिखिल उसमें एसोसिएट था।
एसोसिएट,
फिर दूसरी फिल्म जो हमने बनाई थी वो रॉन्ग साइड राजू, जो कि मिखिल ने बनाई थी।
रॉन्ग साइड राजू।
इसको नेशनल अवार्ड मिला 24-26 साल के बाद गुजराती फिल्म को पहली बार। तो ये दो फिल्मों की वजह से काफ़ी सारी चीज़ें, क्योंकि मैंने वो फिल्में भी लिखी थी, उनके गाने भी लिखे थे, मैं उसमें एग्जीक्यूशन में पूरा इन्वॉल्व रहा था, पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व था, तो उसकी वजह से काफ़ी बदलाव आया। एक दो बड़ी हिट फिल्में आई और गाने बहुत हिट हुए, उसकी वजह से मेरी एक एज अ लिरिसिस्ट, एक गीतकार के तौर पे पहचान बनी गुजरात में। और उसके बाद मैंने करीबन 25 से 28 फिल्मों के आज तक गाने में लिख चुका हूँ।
लेकिन वो कौन सी फिल्म थी जिन जिस गाने की वजह से आज भी गुजरात का यूथ आपको पहचानता है? वो कौन सा सॉन्ग था और कौन सी फिल्म थी?
ऐसे तो सारे ही है।
वैसे तो सारे सॉन्ग अच्छे हैं, लेकिन लव की भवाई की मैं बात कर रहा हूँ, उसका एक जो सॉन्ग है वो काफ़ी आज भी लोग याद करते हैं।
तो वालम आओ ने वो सॉन्ग है जो सबसे ज़्यादा मुझे लगता है पॉपुलर हुआ और लोगों के दिलों को कहीं ना कहीं वो सॉन्ग छूने में कामयाब रहा है। तो हाँ, वही आ, मतलब हम आप भी आज भी उसको डिसेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि भाई कैसे बना ये, या फिर से इसको रिपीट करते हैं इसे सक्सेस को, लेकिन हम लोग कर नहीं पाते हैं क्योंकि वो मतलब एक you know एक मैजिक सा होता है जब आप कंपोज़र कुछ अजीब करके लाता है, आपसे कुछ अजीब लिख नो लिखाई हो जाती है और सिंगर कुछ अलग ही लेवल पे उसको गा देता है। तो वो अल्टीमेटली एक रहस्य राज है कि कैसे ये गाने बन जाते हैं। तो जादू ही है, एक क्रिएटिविटी का जादू है।
हम bala की बात कर रहे हैं, लेकिन लव यात्री को याद करेंगे क्योंकि वो आपकी शायद मुझे लगता है first in the film,
First full Hindi
full in the film, उसके बारे में वो भी समझना है।
हाँ हाँ, तो वो फिल्म गुजरात में बेस्ड थी, नौ दिनों की लव स्टोरी ऐसी थी। फिर बाद में थोड़ी उसकी स्टोरी चेंज की गई, तो मैंने जाके सलमान खान को सुनाई थी और सलमान खान को बहुत पसंद आई थी। और उस टाइम पे डिसाइड हुआ कि ये आयुष को इसके थ्रू लॉन्च किया जाएगा और बहुत सारे गाने इसमें होंगे क्योंकि नवरात्रि म्यूज़िकल फेस्टिवल है पूरा, तो म्यूज़िक का इसमें बहुत प्रिडोमिनेंट रो, रोल होगा, तो उसके लिए बहुत अच्छे अच्छे गाने जो कि छोगाड़ा और सारे गाने लोग आज भी याद करते हैं, तो ऐसे गाने बनाए गए और फिल्म बनी। फिल्म को एक मॉडरेट रिस्पांस मिला, जो आजकल न्यू कमर की फिल्म को जो मिलता है उससे थोड़ा ज़्यादा ही बेहतर था, लेकिन आ, आ, हमारी जो अपेक्षाएं थी उतना अच्छा रिस्पांस फिल्म को नहीं मिला। अब एक सक्सेसफुल फिल्म के पीछे हज़ारों नो फैक्टर्स होते हैं, तो हम भी वो बूझ नहीं पाते कि किस उसकी वजह से।
वो तो हमारे हाथ में नहीं, हमारा हम सिर्फ हम काम कर सकते हैं। लेकिन एक सवाल ऑडियंस को और न्यू कमर्स जो आपके फील्ड में आने चाहते हैं उनको तो होता ही होता है, नरेट करना वो भी एक बड़ा चैलेंज होता है। तो सलमान खान के साथ का जो आपका एक्सपीरियंस था उसके बारे में बताइए।
आ, वो मैं उसके पहले आ, उनके जो सीईओ थे उनको अमर बुटाला जो है उनको मैं सुना चुका था कहानी, तो उन्होंने ऐसे रूपरेखा दे दी थी कि कहानी ऐसी ऐसी कुछ है और ये आके आपको सुनाएंगे। तो आ, मेरे को जाके सिर्फ कहानी सुनानी थी, और जब मैं कहानी सुनाता हूँ तो मैं ऐसे ही सुनाता हूँ कि जैसे मैं मेरी बेटी को रात को कहानी सुनाता हूँ, कि आपको एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि सामने वाला एंगेज रहे, उसके हिसाब से आप कहानी एडजस्ट करते जाते हैं। आपको लग ये पार्ट ड्रैग हो रहा है, इसका इंटरेस्ट जा रहा है, इसको एंगेज नहीं कर पा रहा है, तो सीधा आप नेक्स्ट चीज़ नरेट करना चालू करें, या फिर जो नरेट कर रहे हैं उसमें उसको मज़ा आ रहा है तो उसको थोड़ा एक्सपांड कर दे, ठीक है। तो ये बेसिक ट्रिक है, ये ह्यूमन साइकोलॉजी भी है कि आप जब भी कहानी सुनाते हैं आपको पता चल जाता है कि कहानी में सामने वाला कितना इंटरेस्टेड है। तो बस ऐसे ही आप नेचुरली जैसे कह सकते हैं ऐसे जितना इंटरेस्टिंगली हो सकता है आप, क्योंकि मैं तो गाने भी लिखता हूँ, मेरे सारे गाने बहुत ही पॉपुलर रहे और मुझे गुजरात के फोक सॉन्ग्स का बहुत नॉलेज है, तो मैं वो स्क्रिप्ट के साथ गाने भी गा रहा था, तो that no made it more interesting for I think Salman Khan, and that's why he like the whole thing कि भाई काफ़ी you know मनोरंजक चीज़ है।
निरेन भाई, सलमान खान के सामने नरेट करते हैं फिल्म, गाते भी हैं, बिल्कुल नर्वस नहीं थे और भाईजान मान जाते हैं। लेकिन हम हमें अभी मानना नहीं है, हमें वो भी समझना है कि जो पूरी प्रोसेस रहती है, तो इतना सारा लिखने के बाद तो एक सवाल वो भी होगा कि niren bhatt ने कहीं एजुकेशन या स्टडी या कुछ ट्रेनिंग ली है स्क्रिप्ट राइटिंग की?
नहीं, मैंने फॉर्मल कोई ट्रेनिंग नहीं ली है, तो because मैं पहले से लिखता था, मैं थिएटर लिख चुका था, थिएटर के ऊपर से मैंने फिर सीरियल्स लिखना चालू किया, तो मैं सीरियल्स भी लिख चुका था, तो मुझे अंदाज़ा था। और आ, पहली फिल्म मेरी बनी उसके पहले मैं तीन चार फिल्में ऐसी लिख चुका था जो कि बनी नहीं थी, लेकिन मुझे एक्सपीरियंस उसमें से मिल गया था कि फ़िल्म कैसे लिखते हैं। और ऑनलाइन जितना भी अवेलेबल था वो सब मैंने सारे कोर्सेज़ पढ़े थे, सारी बुक्स पढ़ी थी, सारे वीडियोस देखे थे, क्योंकि मैं थियोरी का आदमी था ना, मैं एमबीए कर चुका था, पोस्ट ग्रेजुएशन इंजीनियरिंग में कर चुका था, तो पढ़ना और सीखना मेरी नो तासीर में था। तो मैंने सीखा प्रॉपरली, जैसे पढ़ते हैं, मैं से जैसे मैंने इंजीनियरिंग की किताबें पढ़ी थी, ऐसे स्क्रीन राइटिंग की भी पढ़ी, सारे जो भी फंडामेंटल्स थे वो क्लियर करने की कोशिश की और लिखने के टाइम उनको अप्लाई करने की कोशिश की। पहली तीन चार फिल्में जो नहीं बनी उसमें वो सारा मैंने एक्सपीरियंस ले लिया था कि कैसे लिखते हैं, क्या लिखते हैं, कहाँ पे क्या मीटर रहता है, कैसे स्ट्रक्चर करना है। तो वो एक्चुअली वो आपको थ्योरी जो है वो बहुत छोटी है स्क्रीन प्ले राइटिंग की, वो वो प्रैक्टिकली कैसे एप्लीकेबल है वो आप लिखेंगे तभी आपको पता चले, और उसके लिए बहुत लिखना पड़ेगा आपको।
निरेन भाई को ये सवाल मैंने पूछा, उन्होंने बोला, फिर भी मैं भी रिपीट कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि मैं ज्ञान झाड़ने की बात नहीं कर रहा हूँ। bala जब लिखी गई, bala अच्छी फिल्म बनी, लिखी, तो हमें लगता है कि bala अच्छी लिखी फिल्म, लेकिन जो फिल्म नहीं चली वो जब निरेन भाई ने लिखी थी इसलिए bala लिख पाए, वो वो हमें समझना है।
हम्म, करेक्ट।
और वो अगर समझ जाएंगे हम तो मुझे लगता है कोई हमें रोक नहीं पाएगा।
हम्म,
आ, हमें रुकना है Interview में आगे जाके, लेकिन उसके पहले आ, थोड़े आ, मुझे सवाल जवाब करना है।
हम्म, हाँ,
अब लोगों को समझना है, यूथ को समझना है कि अगर उनको लिखना शुरू करना है तो ट्रेनिंग वो ले या ना ले।
हम्म,
अगर ट्रेनिंग लेनी है तो कहाँ मिलती है, ट्रेनिंग नहीं लेनी है, ऑनलाइन कहीं खुद से ट्रेनिंग लेनी है तो वो कैसे करे, क्या करे?
हम्म, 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 हम्म। आ, बहुत सारे ब्लॉग्स है ऐसे। मैं जॉन ऑगस्ट करके एक बिग फिश करके फिल्म आई थी, उसके स्क्रीन राइटर्स, उनका एक ब्लॉग है John August dot I don't know in या ऐसा कुछ, इन नहीं है, कॉम है, तो वो है। फिर बहुत सारी जैसे फॉरेन की सारी फिल्मों की स्क्रिप्ट्स ऑनलाइन अवेलेबल रहती है, तो बहुत सारी वेबसाइट्स है जिनके ऊपर वो अवेलेबल रहती है। अब आजकल hindi फिल्मों की स्क्रिप्ट्स भी लोग अवेलेबल कराने लगे हैं, तो आपको वो स्क्रिप्ट्स डाउनलोड करके जो आपने देखी है वो फिल्म आप उसकी स्क्रिप्ट पढ़िए, तो आपको पता चलेगा अच्छा ये सीन ऐसे लिखा गया था, ये सीन ऐसे लिखा गया था, ये नहीं था फिल्म में, ये कट गया था, ठीक है। तो जैसे वो स्क्रिप्ट्स आप पढ़ेंगे, वो ब्लॉग्स पढ़ेंगे, सिड फील्ड की, रॉबर्ट मैकी की बुक्स है, सेव the cat जैसी बुक्स है, बहुत सारी बुक्स है स्क्रीन राइटिंग के ऊपर। आप वो बुक्स पढ़ेंगे तो धीरे धीरे आपको आइडिया आता जाएगा स्क्रीन राइटिंग के बारे में, और आपको ये भी आइडिया आएगा कि ये सब एक ही बात बोल रहे हैं, और वो एक बात यही है कि जब आप लिखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, वरना समझ में नहीं आएगा।
तो आप लिखते जाते हो, लिखते जाते हो और वही करना चाहिए, जीवन भर आप लिखने वाले हो।
हम्म, हम्म,
लेकिन लिखने के बाद अगर hindi film चल जाए, क्योंकि ग्लैमर होता है बॉलीवुड का, उसके बाद लोगों को लगता है कि और hindi film आए तब काम करेंगे, लेकिन मुझे लगता है आप गुजरात में गुजराती फिल्म करने के लिए आए हो यहाँ, तो वो भी उनको समझाइए कि अगर बॉलीवुड की एक फिल्म चल जाए उसके बाद और काम लेना न लेना, वो भी एक मुझे लगता है वो भी एक साइंस है।
हम्म। हाँ। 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 नहीं आ, मतलब मुझे तो ओवरनाइट सक्सेस मिला नहीं है, शायद जिन लोगों को मिलता है उनको ऐसी फीलिंग होती होगी। मैंने तो मैं पूरा प्रोसेस जो प्रॉपर होता है वही पूरा पूरे मतलब एक भी स्टेप ऐसा नहीं था कि मैं दो एक साथ चढ़ गया। मैं पहले से ही थिएटर, फिर ये इधर थिएटर, फिर बॉम्बे में थिएटर, फिर सीरियल, फिर ये, फिर ये, फिर फिल्म, फिर ऐसी फिल्म जो बनी नहीं, फिर ऐसी फिल्म जो बनी पर चली नहीं, फिर ऐसी फिल्म जो बनी और चली। तो मैंने वो पूरा प्रोसेस फॉलो किया है और मुझे पता है कि आप जब इंटीग्रिटी से काम करते हैं, इसमें ग्लैमर तो बहुत अभी जाके आप मेरा Interview ले रहे हैं, बाकी ग्लैमर तो बहुत कम है। आपने जो मजदूरी की है सालों के सालों तक, आपने मेहनत की है, आपने अकेले बैठ के लिखा है घंटों तक, रातों तक, दिनों तक, वो चीज़ काउंट होती है। अगर आपको उसमें मज़ा आता है तो उसी का मज़ा है इसे। अगर राइटर बनना है तो लिखने का ही मज़ा है इसमें, और कोई मज़ा नहीं है, क्योंकि वो अभी तो दो दिन लोग बात करेंगे, उसके बाद वो भूल जाएंगे ना।